नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। दोस्तों, पहली बार भारत का एलसीए तेजस विदेशी हवाई क्षेत्र में मिलिट्री एक्सरसाइज में उड़ान भरेगा। बता दें कि भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी जिसमें कि 110 वायु योद्धा शामिल हैं, वे संयुक्त अरब अमीरात के अल धफरा एयरबेस में अभ्यास डेजर्ट फ्लैग में भाग लेने के लिए पहुंचे हैं। अभ्यास में भारतीय वायुसेना के पांच light combat aircraft LCA Tejas और दो सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर थ्री विमान शामिल हो रहे हैं। ये पहली बार है जब एलसीए तेजस भारत के बाहर अंतर्राष्ट्रीय उड़ान अभ्यास में भाग लेगा। दोस्तों, एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग एक बहुपक्षीय हवाई अभ्यास है जिसमें France, Kuwait, Australia, UK, UAE, Bahrain, Morocco, Spain, Korea गणराज्य और अमेरिका की वायुसेनाएं भाग लेंगी और यह अभ्यास 27 फरवरी से 17 मार्च तक चलेगा। बता दें कि इस अभ्यास का उद्देश्य विभिन्न लड़ाकू अभियानों में भाग लेना और विभिन्न वायुसेनाओं के सर्वोत्तम अभ्यासों से सीखना है। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, चाइना के गुब्बारे पर एक और बड़ा खुलासा हुआ है जिसमें यह बात पता चली है कि चाइना ने भारत के रणनीतिक द्वीप श्रृंखला के ऊपर 2022 में इसी तरीके के गुब्बारे को तैनात किया था जिसे हाल ही में अमेरिका ने मार गिराया। हालांकि उस दौरान इस बात का पता नहीं चला कि ये गुब्बारा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर कैसे उड़ान भर रहा है, लेकिन सैकड़ों लोगों ने जब फोटो खींची और सोशल मीडिया पर इसे डाला, उसके बाद भारत का जो रक्षा प्रतिष्ठान है वो सतर्क हो गया। दरअसल ये द्वीप श्रृंखला बंगाल की खाड़ी में भारत के मिसाइल परीक्षण क्षेत्र के करीब है और मलक्का स्ट्रेट के पास स्थित है, जो चीन और अन्य उत्तर एशियाई देशों को ऊर्जा और अन्य सामानों की आपूर्ति के लिए एक महत्वपूर्ण बॉटलनेक है। वहीं कुछ अधिकारियों की तरफ से इस बारे में भी कहा गया था कि 2022 में उड़ने वाली ये जो वस्तु थी वो अचानक द्वीप श्रृंखला पर दिखाई दी थी। रास्ते में कई भारतीय रडार सिस्टम भी थे, लेकिन वो उसे डिटेक्ट नहीं कर पाए। अधिकारियों ने कहा कि इस गुब्बारे की स्थिति और इसका निर्धारण करने से पहले या इसे नीचे लाने से पहले अचानक से इस गुब्बारे की जो दिशा थी उसे बदल दिया गया। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, हनीवेल एरोस्पेस ने कहा है कि उन्होंने अपने 940 हॉर्स पावर के T P E three three one ten turboprop engine को HAL को देने का फैसला किया, जिसका इस्तेमाल आने वाले स्वदेशी high altitude long endurance unmanned aerial vehicle में किया जाएगा, जिसे कि अभी एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट और HAL तैयार कर रहे हैं। बता दें कि ये जो high altitude long endurance unmanned aerial vehicle होगा उसका design American M Q nine B Predator drone की तरह होगा। साथ ही एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने एक ज्वाइंट फिजिबिलिटी स्टडी करना शुरू कर दिया है HAL के साथ मिलकर, और इस प्रोग्राम में इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्री अपने कुछ विशेष इनपुट्स भी देगी। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय फर्म सिकोन ने अपने missile cum ammunition barge launch किया है और इसी तरीके की आठ और वेसलें बनाई जाएंगी भारतीय नौसेना के लिए, और हर बार्ज करीबन 100 टन कार्गो ले जा सकता है। और इन बार्जेस का इस्तेमाल नेवल वॉरशिप में एमुनेशन को एम्बर्केशन और डिसएम्बर्केशन के लिए किया जाएगा।
बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय वायुसेना को फॉरेन एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर से तीन बिड्स मिली हैं, जो कि मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम के लिए है। दरअसल भारतीय वायुसेना ने भी अब इन बिड्स को सबमिट करने की जो तारीख है उसे बढ़ा दिया है, जिसका कारण है कुछ कंपनियों की तरफ से अनुरोध किया जाना। दरअसल इस प्रोग्राम में लॉकहीड मार्टिन ने अपने सी एक सौ तीस जे सुपर हरकुलिस, जो कि पिचहत्तर दशमलव पाँच मिलियन डॉलर पर यूनिट के हिसाब से पेश किया है और इसे भारत में बनाया जाएगा टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ मिलकर। वहीं रशिया ने अपने I L two seven six को पेश किया है, जिसे कि वो HAL के साथ मिलकर बना सकता है। वहीं एम्ब्रेयर ने अपने सी थ्री नाइन जीरो मिलेनियम को भारतीय वायुसेना के सामने रखा है, जो कि पचपन मिलियन डॉलर पर यूनिट के हिसाब से वो देंगे। यही नहीं दोस्तों, एयरबस भी अपने ए फोर हंड्रेड एटलस को भारतीय वायुसेना के सामने पेशकश कर चुकी है, जो कि सैंतीस टन का पेलोड क्षमता वाला एयरक्राफ्ट है। और एयरबस अभी भारतीय वायुसेना के साथ कुछ बातों को और साफ कर रही है, जिसमें कि हायर पेलोड कैपेसिटी है जो कि तीस टन तक है, उसे लेकर बातचीत की जा रही है। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, बोइंग ने घोषणा की है कि वे अब अपने F A eighteen fighter jet का उत्पादन 2025 से बंद कर देगी, अगर उन्हें इसके लिए नए ऑर्डर नहीं मिलते हैं तो। आपको बता दें कि अमेरिका ने अपने इस फाइटर जेट को भारतीय नौसेना को भी ऑफर किया है, ताकि वो भारतीय नौसेना के 26 डेक बेस्ड फाइटर जेट्स का जो टेंडर है उसे जीत सके। लेकिन अब बातें साफ हो चुकी है कि भारतीय नौसेना अमेरिका के इस एयरक्राफ्ट को नहीं खरीदेगी। वह अमेरिका की तरफ से कहा गया है कि अगर भारत इस एयरक्राफ्ट को खरीदता है तो वो अगले दो सालों तक इसकी प्रोडक्शन लाइन को बढ़ा सकती है, यानी कि 2027 तक। ऐसे में दोस्तों, भारतीय नौसेना फ्रांस के राफेल मरीन फाइटर जेट को चुन चुकी है, जो कि इंडियन एयरफोर्स के 36 राफेल जेट्स के साथ एक बेहतर तालमेल और सहयोग करेगा। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, DRDO के द्वारा बनाई गई advance self protection jamming pod का फ्लाइट टेस्ट चल रहा है पहली यूनिट का, और जो दूसरी यूनिट है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है और इसे Tejas mark one, Tejas M K one A, Tejas mark two और S U thirty fighter jets में इंटीग्रेट किया जाएगा। दरअसल advance self protection jammer advance solid state gallium based I S R technology पर आधारित है, जो फाइटर जेट्स को ground based acquisition radars, fire control radars, anti aircraft artillery और एयरबॉर्न मल्टीमोड रडार सिस्टम के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करेगा। बढ़ते अगले अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ने अपने मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान की पहली परीक्षण उड़ान के लिए पहला सिमुलेटेड क्रू मॉडल यानी कि एससीएम स्ट्रक्चरल असेंबली को प्राप्त किया है। ISRO की तरफ से ट्वीट करके कहा गया है कि ISRO को गगनयान परियोजना के तहत simulated crew model structure assembly मिल चुकी है और ये पहली स्वदेशी SCM VSSC Vikram Sarabhai space centre के द्वारा विकसित किया गया है और Manjeera machine builders private limited Hyderabad के द्वारा तैयार किया गया है। ISRO के मुताबिक ये एससीएम अनप्रेशराइज्ड क्रू मॉडल है। ये आकार, बाहरी मोल्ड लाइन और पैराशूट सिस्टम और वास्तविक चालक दल मिशन कॉन्फ़िगरेशन के पायरोस जैसी प्रमुख प्रणालियों के इंटरफेस का अनुकरण करता है। क्रूस्केप सिस्टम और अन्य सब सिस्टम को मान्य करने के लिए परीक्षण रॉकेट मिशन में एससीएम का इस्तेमाल किया जाएगा। ISRO ने कहा कि वास्तविक क्रू मॉडल दबाव युक्त कैप्सूल है जो गगनयान मिशन के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों को समायोजित करता है। अंतरिक्ष एजेंसी इस साल के अंत में एक परीक्षण रॉकेट उड़ाने की योजना बना रही है। तो फिलहाल के लिए थे अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब, आपका कोई सवाल है comment सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नई जानकारी के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।